नमस्कार, मैं vishnu sharma आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu atp में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज तेनाली रमन की बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी लेकर आया हूं, आपको भी जरूर पसंद आएगी। Five और Six, देखिए टाइटल ही बहुत इंटरेस्टिंग है कि Five और Six, और यानी या पाँच या छः। चलिए देखते हैं, टाइटल इंटरेस्टिंग है तो स्टोरी भी इंटरेस्टिंग ही है और यहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो कॉपी पेन हमेशा लेकर चले, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वर्ड्स आते हैं जिसका मीनिंग आपको नहीं पता, सही प्रोनाउंसिएशन सही उच्चारण नहीं पता, तो आप लोग अपने शब्दों में उसे लिख लिया करें। Tenali Raman had a friend, Tenali Raman का एक दोस्त था। तो किसी के पास कुछ चीज था तो हैड का यूज करते हैं। एक दोस्त था तिरुमला, उसका नाम क्या था? Tirumala. Who owned an inn at Hampi, who owned जो मालिक था, ओन यानी मालिक था, एन यानी एक, इन, इन यानी धर्मशाला, एट हम्पी, हम्पी वो राजधानी का नाम हम्पी था, तो हम्पी शहर का नाम है, तो वहां पे एक धर्मशाला था, धर्मशाला का मालिक था कौन? वो Tirumala. He had inherited it from his father, ठीक है, ही हैड इनहेरिटेड का मतलब होता है विरासत में मिला था, तो दिया था, चुका था, चुकी थी, क्योंकि देखिए हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो पास्ट परफेक्ट tense हो गया, दिया था, लिया था, चुका था, चुकी थी। यहाँ पे ऐसे हो रहा है क्या, रमन का एक दोस्त रहा था, रही थी, ऐसे कुछ यूज हो रहा है क्या? चुका था, चुकी थी, नहीं हो रहा ना, क्योंकि देखिए हैड के बाद कोई वर्ब नहीं, कोई काम हो रहा है क्या? नहीं, फ्रेंड तो दोस्त है। यहाँ पे देखिए हैड के साथ इनहेरिटेड का मतलब होता है विरासत में मिलना, तो यहाँ पे यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म है तो आप समझिए पास्ट परफेक्ट tense है। ही हैड इनहेरिटेड मतलब उसे विरासत में मिला था, इट यानी वो, फ्रॉम हिज फादर अपने पिताजी से। इट वॉज कॉल्ड, और उसे कहा जाता था, क्या कहा जाता था? डेक्कन सूर्यम। डेक्कन सूर्यम नाम था उसके, वो धर्मशाला का नाम, जिसे हम गेस्ट हाउस भी कहते हैं, इनको विश्रामालय है ना, तो मिला था उसे, उसका नाम डेक्कन सूर्यम था। तिरुमला वॉज हैविंग ट्रबल, तो तिरुमला क्या था? वॉज हैविंग ट्रबल यानी उसे क्या था, उसे परेशानी हो रही थी, परेशानी में था। बिकॉज क्योंकि the inn was not making enough money, तो इनसे नॉट मेकिंग इनफ मनी यानी पर्याप्त पैसा नहीं बना पा रहा था, यानी उससे पर्याप्त कमाई नहीं हो पा रही थी। ही वॉज ऑलवेज स्ट्रगलिंग, वो हमेशा स्ट्रगलिंग यानी क्या होता है, संघर्ष करता था। To make both end meet, make यानी बनाना, बोथ एंड्स मीट का क्या मतलब है, दोनों तरफ के अंत नहीं, इसका मतलब क्या होता है, बोथ एंड्स मीट का मतलब होता है दो वक्त की रोजी को हम बोथ एंड्स मीट कहते हैं, यानी दो जून की मतलब होता है ना सुबह शाम, सुबह का खाना शाम, उसे दो वक्त की रोटी, उसे हम बोथ एंड्स मीट बोलते हैं। तो दो वक्त की रोटी के लिए भी क्या करना पड़ता था, उसे बहुत ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ता था। All his efforts seem to fail, उसकी सभी कोशिशें सीम प्रतीत होती थी, लगती थी, टू फेल यानी असफल लगती थी, जो भी कोशिश करता था फेल हो जाता था, कोई आता ही नहीं था वहां। वन डे एक दिन, व्हेन तिरुमला मेट तेनाली रमन, जब तिरुमला क्या किया, मेट मिला, मीट मिलता है उसी का सेकंड फॉर्म मेट, मिला तेनाली रमन से। ही शेयर्ड हिज प्रॉब्लम, उसने शेयर्ड यानी बांटना, उसे शेयर करना बोलते हैं, शेयर बांटी अपनी प्रॉब्लम, अपनी समस्या को शेयर किया, विथ हिम उसके साथ। He really was at his wife's end, And was wondering if he should sell off the inn. He really was, वो सच में क्या था, his his wits, sorry wits लिखा हो ना, वाइपर, हिज विट्स, उसकी बुद्धिमानी से, है ना, एंड विट्स एंड यानी उसकी बुद्धिमानी की तरफ से wits end, and was wondering और विचार कर रहा था, इफ ही मानो यदि, should sell off the inn, should sell यानी बेच देना चाहिए, शुड यानी चाहिए, off the inn, sell off यानी होता है बेचना, इन। और उसने क्या किया कि भाई अपनी बुद्धा-, बुद्धिमानी से मुझे इसे क्या कर देना चाहिए, बेच देना चाहिए। मैं ऐसे सोच रहा हूँ, उसने बताया भाई कि मैं सोच रहा हूँ कि इसे मुझे बेच देना चाहिए, कुछ कमाई वमाई हो नहीं रही है। The thought of selling is made him miserable. Thought of selling यानी बेचने का विचार, इस मेड उसे बनाया, किया, तो पॉजिटिव वर्ब है, मेक का मेड हो गया, हिम मिसरेबल, मिसरेबल यानी क्या दयनीय, उसे बहुत ही ज्यादा दयनीय बना दिया, है ना, मिसरेबल यानी दुखी, दयनीय, है ना, बहुत सारा होता है, तो उसे दुखी बना दिया। Tenali Raman listen to him patiently, Tenali Raman ने लिसन, लिसन का लिसन सुना, टू हिम उसे, पेशेंसली, पेशेंसली का क्या मतलब होता है, धैर्यता पूर्वक, धैर्य से उसकी बात सुनी। नो नहीं, ही सेड उसने कहा नहीं, you won't have to sell it, will have, will not have का वोंट हैव, तो विल नॉट को शॉर्ट में हम वोंट हैव कहते हैं। तुम्हें उसे बेचना नहीं चाहिए, तुम्हें उसे बेचना नहीं चाहिए। But how can I keep it, मैं उसे कैसे रख सकता हूं, एंड मेक अ लिविंग, और उसे रहने लायक बना, मेक अ लिविंग यानी होता है आजीविका, और उसे आजीविका कैसे बना, कमा कैसे सकता हूं, तो लिविंग यानी होता है आजीविका। वंडर्ड तिरुमला, तिरुमला ने क्या किया, विचार किया, सोचा, तो वंडर्ड बोलते हैं कि भाई मैं इसे कैसे रख सकता हूँ, इससे पैसे कैसे कमा सकता हूँ। चेंज द नेम, नाम बदल दो, ऑफ योर इन, अपना जो धर्मशाला है उसका नाम बदल दो। Then it will do well, फिर ये अच्छा करेगा, यानी इससे अच्छा फायदा मिलेगा। नो नो, नहीं नहीं, प्रोटेस्टेड तिरुमला, तिरुमला ने क्या किया, प्रोटेस्टेड यानी होता है उसका विरोध करना, उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोटेस्ट करना बोलते हैं। फिर क्या हुआ, this name has been there, ये नाम है ना, हैज बीन देयर यानी फॉर, देयर फॉर, फॉर समय के लिए करते हैं, ईयर्स, ईयर्स, तो जब हम समय बता रहे हैं तो फॉर का यूज किए। तो ये नाम वर्षों से चला आ रहा है, क्या हो रहा है, सालों से ये नाम चला आ रहा है। माय फादर, मेरे पिता, and his father before him, और उसके पिताजी के भी पहले, है ना, उससे भी पहले, मेरे पिताजी और उसके पिताजी के भी पहले से ये नाम चला आ रहा है। All use the same name, सभी यही नाम फॉर इट, उसके लिए उपयोग करते थे, यही नाम उपयोग करते थे। How can it be change, इसे कैसे बदला जा सकता है। यू वांट, तुम चाहते हो, द इन और ओनली इट्स नेम, तुम धर्मशाला चाहते हो या सिर्फ उसका नाम चाहते हो। एक्चुअल में इन ये विस-, ये हम बोलते हैं ना गेस्ट हाउस बोलना चाहिए, अतिथि गृह, थोड़ा पैसा लेके करता होगा, अब धर्मशाला तो बहुत कम पैसे में चल जाता है। तुम्हें इसका नाम चाहिए या फिर धर्मशाला चाहिए? आस्क्ड तेनाली रमन, पूछा तेनाली रमन ने, नाम चाहिए कि भाई धर्मशाला चाहिए तुम्हें? द इन, मुझे तो यही गेस्ट हाउस चाहिए, धर्मशाला चाहिए। ऑफ कोर्स, बिल्कुल मुझे यही चाहिए। Without it what purpose will the name serve, बिना इसके, है ना, बिना इसके, आ, नेम सर्व, व्हाट पर्पस, यानी इसकी पर्पस यानी क्या होता है, इसका क्या मतलब होगा, इसका उद्देश्य क्या होगा, इसके नाम का क्या मतलब होगा, मुझे तो यही चाहिए। तिरुमला सेड, पर्पस यानी होता है उद्देश्य। गुड, ठीक है। Then you rename your inn Panchvani, Panchvani, ये एक्चुअल वानी है। तब तुम रीनेम यानी फिर से नाम बदलने को रीनेम करना बोलते, योर इन, अपने धर्मशाला का नाम बदलो, पंचवानी यानी पंचवाणी, एक्चुअल वाणी को भी एन लिखते हैं, ड़ को ना लिखते हैं, जैसे तरुण होता है ना, तरुण, तो ड़ को भी हम एन लिखते हैं। तो इसका नाम बदल के तुम पंचवाणी रख दो, यानी पांच आवाज को पंचवाणी। विच मीन्स, जिसका मतलब होता है फाइव साउंड्स, पांच आवाजें। एंड हंग, और लटका दो, सॉरी हैंग, लटकाओ, सिक्स लार्ज बेल्स आउटसाइड, छह बड़े बड़े, है ना, लार्ज यानी बहुत बड़े, घंटी आउटसाइड यानी बाहर। नाम तो रखो पंचवाणी, और देखिए एक दो तीन चार पाँच छह बड़े बड़े घंटी बाहर लटका दो, लेकिन नाम रखो तुम फाइव साउंड यानी पंचवाणी नाम रखो, छह घंटी लटका दो। योर इन विल प्रॉस्परस, है ना, प्रॉस्पर का मतलब, सॉरी प्रॉस्पर का मतलब होता है समृद्ध हो जाना, एकदम फलने फूलने लगेगा। Said Tenali Raman and he went off, went off यानी वहां से चला गया ऐसे बोल के। Five sounds and six bell, छह आवाजें और छह घंटियां, सॉरी पांच आवाजें और छह घंटियां। वंडर तिरुमला, तिरुमला आश्चर्य में पड़ गया, वंडर सोचने लगा, विचार किया, हैरान हो गया। This doesn't make any sense, इसका कोई मतलब नहीं निकलता है। दो ही वॉज थरली, ठीक है, पजल्ड, हालांकि वो क्या हो गया था, थरली यानी पूरी तरीके से हैरान हो गया था, पजल्ड यानी उलझन में पड़ गया था, तो दो यानी होता है हालांकि। By this funny advice, by यानी द्वारा, इस फनी एडवाइस यानी होता है जो होता है ना मजाकिया सलाह, यानी एकदम मजाक में दिया हुआ सलाह, उसे फनी एडवाइस बोलते हैं। बहुत ज्यादा हैरान हो गया था कि ये क्या क्या बोल रहा है। येट फिर भी Tirumala decided to follow it, Tirumala ने फैसला लिया उसका अनुसरण करने का, मानने का, चलो ठीक है भाई, तेनाली रमन बोल रहा है कुछ ना कुछ तो बात होगी। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, people passing through the market, लोग बाजार से गुजर रहे थे, सॉ देखा, द इन कॉल्ड पंचवानी, तो उसने पंचवानी नाम के उस धर्मशाला को देखा। And then counted six bell, और काउंटेड यानी गिना, फिर गिना, सिक्स बेल्स आउटसाइड, बाहर छह घंटियों को गिना। बोले पंचवाणी नाम है, फाइव साउंड, और यहाँ पे छह घंटी लटका के रखा है।
दिस, ये inn keeper must either be foolish, inn keeper यानी जो इसका जो मालिक है, है ना, इन कीपर यानी जो धर्मशाला का जो मालिक है, मस्ट शायद, मस्ट ईदर बी फूलिश, शायद वो क्या होगा, ईदर और, या तो ऐसे यूज होते, ठीक है, या तो वो मूर्ख होगा और या अनएजुकेटेड, अनपढ़, या तो मूर्ख होगा या तो अनपढ़ होगा। तो ईदर और का यूज आपने सुना होगा, नीदर नॉर ईदर और ग्रामर में यूज होता है। ही कॉल्स, उसने पुकारा, बुलाया, तो कॉल्स एस से ई एस क्यों लगा है, पुकारता है, ऐसे हो गया। ही कॉल्स, वह पुकारता है, वह बुलाता है। यहीं पे ही कॉल्ड तो उसने बुलाया, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। ही कॉल्स, वो बुलाता है, इट इसे Panchvani, and hang six bells outside. अब वो बोल रहा है कि ये इसे पंचवाणी बोलता है और बाहर छह घंटी लगा के रखा है। I must go, मुझे जरूर जाना चाहिए, एंड करेक्ट हिम, और उसे ठीक करना चाहिए। Thought one of the person who saw it, thought है ना, सोचते थे, वन ऑफ द पर्सन यानी लोगों में से हर एक, हु सॉ इट जो भी इसे देखता था वो लोग इसके बारे में सोचते थे। ही वेंट, फिर वो क्या होता, वे वेंट, वो गया, इनटू द इन, इन के अंदर गया। ही वुड टेल, उसने कहा, नहीं वो कहते थे, वुड के जगह विल के जगह वुड का है ना, और उसने क्या किया, तिरुमला को अबाउट द मिस्टेक, गलती के बारे में, तो वुड का यूज हम विल के जगह भी करते हैं, वुड यानी करता था, करते थे, ऐसे भी यूज होता है, ठीक है। और वो क्या करता था, उसे गलती के बारे में बताता था। एंड ड्रिंक सम कॉफी, और कुछ कॉफी पीता था वहां, और ईट समथिंग देयर, और वहां कुछ खाता था, या तो कुछ खाता था कुछ भी। देखिए पंचवाणी और छह घंटी लगाते थे, तो ऐसे जाके सब गलतियां बताते थे और वहां जाके कॉफी चाय पीते थे। एज अ रिजल्ट, परिणाम स्वरूप, नतीजतन, उसे एज अ रिजल्ट बोलते हैं। Tirumala began to get more customer, Tirumala को बिगेन शुरू हुआ, टू गेट यानी प्राप्त होना, मोर कस्टमर और भी ज्यादा ग्राहक प्राप्त होने शुरू हो गए, मिलने शुरू हो गए। एज मोर पीपल केम, और क्योंकि ज्यादा लोग आते थे, टू करेक्ट हिम, उसे ठीक करने के लिए, क्योंकि ज्यादा लोग उसे ठीक करने के लिए आते थे। And business at the inn grew briskly, और उसका जो बिजनेस था वो क्या होते गया, बढ़ते गया। ब्रिस्कली का मतलब तेजी से, तेजी से बढ़ने लगा। तिरुमला रियलाइज, तिरुमला को रियलाइज हुआ, एहसास हुआ, the wisdom of Tenali Raman advice, wisdom यानी बुद्धिमानी है ना, तेनाली रमन की अपॉस्ट्रोफी काकी का, तेनाली रमन की सलाह की जो बुद्धिमानी थी उस पर क्या हुआ, एहसास हुआ कि हाँ भी उसने बहुत दिमाग लगा के बताया था। People love to point out others mistake, लोगों को लव पसंद करते, लोग को लव यानी प्यार भी होता है, पसंद भी होता है, तो लोग क्या पसंद करते हैं, पॉइंट आउट, पॉइंट आउट यानी ऐसे उंगली, अ, मतलब उंगली दिखाना, खोजना, सॉरी खोजना नहीं, यानी कि उंगली उठाना। अदर्स मिस्टेक, दूसरों की गलती पर उंगली उठाना लोगों को पसंद होता है। एंड तेनाली रमन ट्रिक, और तेनाली रमन की जो ट्रिक थी, जो उसकी चालाकी थी, हैड वर्कड, काम कर दिया, ठीक है, उसका जो ट्रिक था वो काम कर दिया। They came to correct Tirumala, वो आते थे, कम का केम हो गया, सेकंड कम केम कम, तिरुमला को करेक्ट करने आते थे, सही करने आते थे। And stayed to enjoy the food, और वहाँ रुक कर वहाँ के भोजन को आनंद लेते थे, भोजन का आनंद लेते थे, स्टेड यानी ठहरते थे। Tirumala's inn was saved, Tirumala का जो धर्मशाला था वो क्या था, बच गया था। ही ब्लेस्ड तेनाली रमन, उसने तेनाली रमन को आशीर्वाद दिया। एज, क्योंकि he went to his house, as यानी जब, जब वह उसके घर गया, टू थैंक हिम, और वो क्या किया, उसके घर उसको धन्यवाद देने के लिए गया, क्योंकि भाई उसकी कमाई नहीं हो रही थी। तो एक छोटा सा देखिए नाम बदलने से ही और ये दिमाग लगाने से ही उसका, अब क्योंकि लोगों को, सही बात है, लोगों को गलतियां सुधारना बहुत ज़्यादा पसंद होता है। पूछो ना पूछो, बोलेंगे नहीं नहीं ये ऐसे थोड़ी होगा, ऐसे होगा, नहीं उधर से मत जाओ, वो लॉन्ग है, इधर से आओ शॉर्टकट है। तो लोगों को मतलब बोलते हैं ना, गलतियों पर उंगली उठाना पसंद होता है, उसका ही फायदा उसने उठाया, जानबूझ के रख दिया। आप ही देखोगे कहीं पे कुछ बहुत बड़ी गलती है, मिस्टेक लिखा हुआ है, हॉस्पिटल में आपने मान लो होटल लिख दिया तो बोलेंगे ये तो होटल लिखा है, कैसे आप गलती करते हो भाई, ये वो, हो सकता है कोई मारपीट भी दे, वो अलग चीज़ है, लेकिन स्टोरी में तो बहुत ही अच्छा दिमाग लगाया तेनाली रमन ने। यदि आपको आज की स्टोरी पसंद आई हो प्लीज़ लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, vishnu ATP सर्च करेंगे। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही आसान तरीके से हम english सीखते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।